देश में लोकसभा चुनाव के बाद राज्यसभा की खाली सीटों के लिए उपचुनाव हो गए हैं। खाली सभी सीटों पर उम्मीदवार निर्विरोध चुने गए हैं। इसमें बीजेपी के नौ, कांग्रेस एक, एनसीपी अजीत पवार गुट के एक और राष्ट्रीय लोक मोर्चा के एक उम्मीदवार की जीत हुई है। राज्यसभा उपचुनाव के लिए उम्मीदवारी वापस लेने की तारीख सत्ताईस अगस्त थी, लेकिन ऐसे में किसी ने भी अपनी उम्मीदवारी नहीं ली। इसके साथ राज्यसभा में बीजेपी सदस्यों की संख्या बढ़कर छियानवे पहुंच गई है। वहीं एनडीए की बात करें तो राज्यसभा सदस्यों की संख्या एक सौ बारह हो गई है। आज निर्विरोध चुने गए नौ बीजेपी उम्मीदवारों में असम से मिशन रंजन दास और रामेश्वरी तेली, बिहार से मनन कुमार मिश्रा, हरियाणा से किरण चौधरी, मध्य प्रदेश से जॉर्ज कुरियन, महाराष्ट्र से धैर्यशील पाटिल, उड़ीसा से ममता मोहता, त्रिपुरा से राजीव भट्टाचार्जी और राजस्थान से रवनीत सिंह बिट्टू शामिल हैं। एनडीए सहयोगी दलों के दो सांसद एनसीपी अजीत पवार गुट के नितिन पाटिल महाराष्ट्र से निर्विरोध निर्वाचित हुए और आरएलएम के उपेंद्र कुशवाहा बिहार से राज्यसभा में निर्वाचित हुए हैं। नौ और सदस्यों के जुड़ने के साथ राज्यसभा में बीजेपी की राज्यसभा में ताकत छियानवे तक पहुंच गई है, जबकि एनडीए एक सौ बारह पर पहुंच गया है। तेलंगाना से कांग्रेस के अभिषेक मनु सिंघवी निर्विरोध चुने गए हैं। कांग्रेस की राज्यसभा में नेता विपक्ष की कुर्सी भी सुरक्षित रहेगी। राज्यसभा में कांग्रेस की संख्या एक बढ़कर सत्ताईस हो गई है, जो नेता विपक्ष के पद के लिए जरूरी पच्चीस सीटों से ज्यादा है। कांग्रेस का भी एक सदस्य निर्वाचित हुआ है, जिससे राज्यसभा में विपक्ष की संख्या पचासी हो गई है। अब आइए जानते हैं कि राज्यसभा बहुमत के लिए कितनी सीटें चाहिए होती हैं। राज्यसभा में दो सौ पैंतालीस सीटें हैं, हालांकि वर्तमान में आठ सीटें खाली हैं। चार जम्मू कश्मीर से और चार मनोनीत सदस्यों का पद खाली है। सदन की मौजूदा सदस्य संख्या दो सौ सैंतीस के साथ बहुमत का आंकड़ा एक सौ उन्नीस है। राज्यसभा के कई सदस्यों को लोकसभा सदस्य बन जाने के बाद कई सीटें खाली हुई थी। खाली हुई सीटों पर अब चुनाव कराया गया है, जिसमें सभी सदस्य निर्विरोध सांसद निर्वाचित हुए हैं। राज्यसभा के बाद अब सभी दलों की निगाह हरियाणा और जम्मू कश्मीर के विधानसभा चुनाव पर हैं।
जहां हरियाणा में पिछले एक दशक से भाजपा सत्ता में है, तो वहीं कांग्रेस को लोकसभा चुनाव परिणाम ने कांग्रेस के लिए हरियाणा की राह आसान कर दी है। वहीं जम्मू कश्मीर की बात करें तो पिछले हफ्ते एक सर्वे के मुताबिक नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस का गठबंधन सर्वे में सबसे आगे बताया जा रहा है। अब ऐसे में चुनाव परिणाम ही बताएंगे कि आने वाले दिनों में कौन आगे चल रहा है और किसकी सत्ता में दोबारा वापसी हो रही है।